नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, मैं आपको पिछले दो वीडियोस में ये चीज़ बता चुका हूँ कि मैं रामचंद्र शुक्ल जी द्वारा लिखित हिंदी साहित्य का इतिहास नामक पुस्तक, जो कि हर परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिसमें कि 526 पृष्ठ हैं, उस पुस्तक को मैं आप सबके बीच में वीडियो लेक्चर्स के माध्यम से रख रहा हूँ और आप सब उस पुस्तक से लाभान्वित हों और दूसरों को भी लाभान्वित करें और मेरे चैनल को शेयर करें और भी लोगों से सब्सक्राइब करवाएँ। और एक बात मैं आपसे बोलना चाहता हूँ, मैं ये बात आत्ममुग्धता में नहीं बोल रहा हूँ, ये मैं स्वाभिमान से बोल रहा हूँ कि मैं अपने चैनल से कोई भी फर्जी चीज़ आप लोगों के बीच में नहीं रखूँगा। जो भी चीज़ें रखूँगा कि वो आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ दे सके और बहकावे में नहीं रखूँगा। इसका औचित्य होगा, इसका औचित्य आपको समझ में भी आएगा। अगर आप एक भी वीडियो अच्छे से देख लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगी, उसकी औचित्य, उसकी सार्थकता आपको समझ में आ जाएगी। तो ये शुरू करते हैं फिर हिंदी साहित्य के इतिहास का आदिकाल का पहला प्रकरण, जिसमें कि सामान्य परिचय दिया गया है। इसको पढ़ते हैं कि प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश अवस्था से ही हिंदी साहित्य का आविर्भाव माना जाता है। देखिए, उस समय जैसे गाथा कहने से प्राकृत का बोध होता था, वैसे ही दोहा या दूहा कहने से अपभ्रंश या प्रचलित काव्य भाषा का पद्य समझा जाता था। अपभ्रंश या प्राकृत भाष हिंदी के पद्यों का सबसे पुराना पता तांत्रिक और योग मार्गी बौद्धों की सांप्रदायिक रचनाओं के भीतर विक्रम की सातवीं शताब्दी के अंतिम चरण में लगता है। मुंज और भोज के समय संवत 1050 के लगभग तो ऐसी अपभ्रंश या पुरानी हिंदी का पूरा प्रचार शुद्ध साहित्य या काव्य रचनाओं में भी पाया जाता है। अतः हिंदी साहित्य का आदिकाल संवत 1050 से लेके संवत 1350 तक। देखिए अगली लाइन अब ध्यान से सुनिए, अर्थात महाराजा भोज के समय से लेकर हमीर देव के समय से समय के कुछ पीछे तक माना जाता है। अब यही चीज आपको क्वेश्चन पूछ ली जाती है कि, कि रामचंद्र शुक्ल जी ने किस राज, किन राजाओं के काल को अपभ्रंश काल माना है। तो ये आपको अगर पता है कि भोज से लेके हमीर देव तक, तो ये आप सवाल सही कर सकते हैं। यद्यपि जनश्रुति इस काल का आरंभ और पीछे ले जाती है, तो संवत 770 में भोज के पूर्व पुरुष राजा मान के सभासद पुष्य नामक किसी बंदीजन का दोहों में एक अलंकार ग्रंथ लिखना बताता है।
ये पर इसका कहीं कोई प्रमाण नहीं मिलता है। आदिकाल की इस दीर्घ परंपरा के बीच प्रथम डेढ़ सौ वर्ष, डेढ़ सौ वर्ष के भीतर तो रचना की किसी विशेष प्रवृत्ति का निश्चय नहीं होता। धर्म, नीति, श्रृंगार, वीर सब प्रकार की रचनाएँ दोहों में मिलती हैं। इस अनिर्दिष्ट लोक प्रवृत्ति के उपरांत जब से मुसलमानों की चढ़ाइयों का प्रारंभ होता है, तब से हम हिंदी साहित्य की प्रवृत्ति एक विशेष रूप में बनती हुई पाते हैं। राजाश्रित कवि और चारण जिस प्रकार नीति, श्रृंगार आदि के फुटकल दोहे राजसभाओं में सुनाया करते थे, उसी प्रकार अपने आश्रयदाता राजाओं के पराक्रम पूर्ण चरितों या गाथाओं का वर्णन भी किया करते थे। यही प्रबंध परंपरा रासों के नाम से पाई जाती है, जिसे लक्ष्य करके इस काल को हमने वीर गाथा काल कहा है। अब आप समझ गए होंगे। अब आते हैं आगे कि दूसरी बात इस आदिकाल के संबंध में ध्यान देने की यह है कि इस काल की जो साहित्यिक सामग्री प्राप्त है उसमें कुछ तो असंदिग्ध हैं और कुछ संदिग्ध हैं। असंदिग्ध सामग्री जो कुछ प्राप्त है उसकी भाषा अपभ्रंश अर्थात प्राकृत भाषा, प्राकृत की रूढ़ियों में बहुत कुछ बंधी हुई बद्ध हिंदी है। इस अपभ्रंश या प्राकृत भाषा हिंदी का अभिप्राय यह है कि यह उस समय की ठीक बोलचाल की भाषा नहीं है जिस समय की इसकी रचनाएँ मिलती है। यह उस समय के कवियों की भाषा है। कवियों ने काव्य परंपरा के अनुसार साहित्यिक प्राकृत के पुराने शब्द तो लिए ही हैं, जैसे पीछे की हिंदी में तत्सम संस्कृत शब्द दिए जाने लगे। विभक्तियां, कारक चिन्ह और क्रियाओं के रूप आदि भी बहुत कुछ अपने समय से कई सौ वर्ष पुराने रखे हैं। बोलचाल की भाषा घिस घिसा कर बिल्कुल जिस रूप में आ गई थी, सारा वही रूप न केवल कवि और चारण आदि भाषा का बहुत कुछ वह रूप व्यवहार में लाया करते थे, जो उनसे कई सौ वर्ष पहले से कवि परंपरा रखती चली आती थी। अपभ्रंश के जो नमूने हमें पद्यों में मिलते हैं वे उस काव्य भाषा के हैं जो अपने पुरानेपन के कारण बोलने की भाषा से कुछ अलग बहुत दिनों तक आदिकाल के अंत क्या उसके कुछ पीछे तक पोथियों में चलती रही। विक्रम की चौदहवीं शताब्दी के मध्य में एक और तो पुरानी परंपरा के का कोई कवि संभवतः सारंगधर हम्मीर की वीरता का वर्णन ऐसी भाषा में कर रहे थे कि चलिए वीर हम्मीर पाबर मेड़ कंपई दिगमण न अंधार धूल सुरसर अच्छा है। दूसरी ओर खुसरो मियाँ, अमीर खुसरो जी दिल्ली में बैठे ऐसे बोलचाल की भाषा में पहलिया और मुकरिया करते थे कि एक नार ने अचरज किया, सांप मार पिंजरे में दिया।
ठीक है, सांप मार पिंजरे में दिया, ये एक पहेली है जिसका कि मतलब होता है दीपक, दिया। ठीक है, इसी प्रकार पंद्रहवीं शताब्दी में एक और तो विद्यापति बोलचाल की मैथिली के अतिरिक्त इस प्रकार की प्राकृत भाषा पुरानी काव्य भाषा मानते रहे कि बालचंद बिज्जावई भाषा दुह नहीं घुग्ग दुजन हासा। ठीक है, अब यही पूछ लेते हैं कि ये पंक्ति किसके द्वारा लिखी गई है, तो अगर आपने इस पुस्तक को पढ़ा है तो आप आराम से बता देंगे कि विद्यापति ने लिखा है, नहीं तो आपको पता ही नहीं होगा कि विद्यापति भी ऐसा लिख सकते हैं, तो आप किसी और नाम का लिख देंगे, फिर आपका सवाल गलत हो जाएगा। और दूसरी ओर कबीरदास अपनी अटपटी बानी में बोली सुना रहे थे कि अगिन जो लागी नीर में कंदो जलिया झारी, उतर दक्षिण के, मतलब दक्षिण इन्होंने लिखा वो दक्षिण होगा, उत्तर दक्षिण के पंडिता रहे विचार विचार। अब सारांश ये है कि अपभ्रंश की यह परंपरा विक्रम की पंद्रहवीं शताब्दी के मध्य तक चलती रही। एक ही कवि विद्यापति ने दो प्रकार की भाषा का व्यवहार किया है, पुरानी अपभ्रंश भाषा का और बोलचाल की देसी भाषा का। इन दोनों भाषाओं का भेद विद्यापति ने स्पष्ट रूप से सूचित किया है। विद्यापति ने क्या कहा है कि देसिल बयना सबजन मिठा, ते तैसन जंपो अवहट्ठा। इसका मतलब हुआ कि देसी भाषा सबको मीठी लगती है, इसे वैसे ही अपभ्रंश देसी भाषा मिला हुआ मैं कहता हूँ। विद्यापति ने अपभ्रंश से भिन्न प्रचलित बोलचाल की भाषा को देसी भाषा कहा है। अतः हम भी इसी अर्थ में इस शब्द का प्रयोग कहीं-कहीं आवश्यकता अनुसार करेंगे। मतलब प्रचलित जो बोलचाल की भाषा है उसी को देसी भाषा कहा गया। और ठीक इसी पंक्ति से जुड़ा हुआ एक सवाल इस बार की यूजीसी नेट में परीक्षा में पूछा गया, वो शायद पहला ही सवाल था पेपर का, वो आप देख लेंगे। तो अगर ये पैराग्राफ जिसने पढ़ा है उसका वो सवाल सही हो जाएगा। दोस्तों, परीक्षा का पैटर्न बहुत ज़्यादा चेंज हुआ है। अगर इस वीडियो को आप नहीं देखेंगे, इस तरह की पढ़ाई आप डीप स्टडी नहीं करेंगे, आप कॉन्सेप्चुअल स्टडी नहीं करेंगे, आप कॉन्सेप्ट नहीं समझेंगे, तो आप नेट पास करना आपके लिए बहुत ही मुश्किल काम हो जाएगा। इसलिए इस वीडियो को देखिए, या आपको अगर लगे कोई भी सुझाव लगे, कोई भी आपको परेशानी लगे, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिए। और आप हमारे काम को किसी भी तरह से मदद करना चाहते हैं तो उसके लिए पूरी डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप वहाँ से देख सकते हैं।
तो आगे बढ़ते हैं कि विद्यापति ने अपभ्रंश से भिन्न प्रचलित बोलचाल की भाषा को देसी भाषा कहा है। हम अतः हम भी इसी अर्थ में इस शब्द का प्रयोग कहीं कहीं आवश्यकता अनुसार करेंगे। इस आदिकाल के प्रकरण में पहले हम अपभ्रंश की रचनाओं का संक्षिप्त उल्लेख करेंगे तथा देसी भाषा की रचनाओं का वर्णन करेंगे। ठीक है, तो ये चीज़ें जो है अगले वीडियो में होगी। अभी तक के लिए ये इतना ही। धन्यवाद, शुभरात्रि।